Welcome again. आज की इस लेक्चर में हम लोग मेनली ये देखने वाले हैं कि जो हमारे प्री इंजीनियर्ड बिल्डिंग्स होती है, जो कि हम लोग जनरली इंडस्ट्रियल में, वेयर हाउसेज वगैरह में, एग्रीकल्चरल बिल्डिंग्स में यूज करते हैं, उसको हम लोग जनरली किस कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ बनाते हैं और क्यों बनाते हैं, कैसे बनाते हैं। हम सारी चीजें देखेंगे कि प्री इंजीनियर बिल्डिंग्स होता क्या है। जो डिप्लोमा के स्टूडेंट, डिग्री के स्टूडेंट, मास्टर के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं सिविल के जनरली, वो लोग क्या कर सकते हैं, इसके थ्रू, इस वीडियो के थ्रू अपना एक मेन प्रोजेक्ट भी बना सकते हैं। डिप्लोमा के स्टूडेंट जनरली एक सिंपल सा इंडस्ट्रियल रेजिडेंशियल बिल्डिंग टाइप का ऐसा कुछ स्ट्रक्चर पीईबी के कॉन्सेप्ट में बना सकते हैं। और जो बीटेक के ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं वो लोग इसका पूरा एनालिसिस एंड डिजाइन कर सकते हैं, जिसका मैं कुछ ऑन एंड अराउंड लुक आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मास्टर के जो स्टूडेंट्स हैं वो अर्थक्वेक एनालिसिस टाइप कुछ और you can say typical analysis पे कर सकते हैं, किसी एक कनेक्शन के लिए एनालिसिस कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट कि प्री इंजीनियर्ड बिल्डिंग होता क्या है, हम इसे शॉर्ट फॉर्म में पीईबी बोलते हैं। तो लेट्स स्टार्ट कि हम इसके एडवांटेजेस पहले एक्सप्लोर करेंगे कि होता क्या है, क्या एडवांटेजेस है एक सिंपल रेगुलर बिल्डिंग के कंपैरिजन में, और इसकी ईटैप में मॉडलिंग कैसे कर सकते हैं। तो let's try to do that particular thing. Okay, सबसे फर्स्ट होता क्या है, see PEB are the structures designed using a systematic approach that allows for a quick assembly and reduce cost. सबसे पहली बात तो ये स्ट्रक्चर पीईबी जो होते हैं प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग, जिसका नाम में पता लग रहा है प्री इंजीनियर्ड, पहले से ही इनके ऊपर पूरी इंजीनियरिंग हो गई होती है। सारे यू कैन से जो हमको माइन्यूट यू कैन से जो चीजें एनालाइज करनी होती है वो हम पहले ही वेयर हाउसेज में अंडर स्ट्रिक्ट कंडीशंस कर चुके होते हैं, पहले ही हम लोग कर देते हैं। ये वेयर हाउसेज में बनते हैं, इनके कुछ पार्ट्स में बनते हैं ये। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको एक दो कॉलम चाहिए, उसके ऊपर एक बीम है, सिंपल सा एक पोर्टल बनाना है, तो वो कॉलम जो है पहले से प्री फैब्रिकेटेड होके आएगा, कहां से, हमारा फैक्ट्री से। प्री फैब्रिकेटेड नहीं कह सकता मैं, एक तरीके से फैब्रिकेटेड तो आप साइड पे करोगे, उसको फैब्रिकेट करोगे, बन के कास्ट होके या जो भी तरीके से वो बन के जो है वो कहाँ से आएगा, फैक्ट्री मेड होगा एक तरीके से। आपको यहाँ के पास जोड़ना है यार। और जनरली ये स्टील स्ट्रक्चर्स में यूज होते हैं। ऐसा मैं नहीं कह सकता कि हमेशा स्टील में यूज होंगे, कंक्रीट के केसेस में भी यूज होते हैं, बट जनरली इन केस आज हम स्टील की बात करेंगे तो प्री इंजीनियर्ड बिल्डिंग्स के केस में वो क्या होंगे, फैक्ट्री मेड कंपोनेंट होंगे। तो एक सिस्टमेटिक अप्रोच से क्या हो जाएंगे, हमको क्विकली वो असेंबल हो जाते हैं साइट पे आते ही और खड़े हो जाते हैं, तो टाइम बहुत सेव होता है, तो कॉस्ट बहुत रिड्यूस हो जाती है। सेकंड है, this building consist of factory made component. जैसे मैंने आपको बताया फैक्ट्री मेड से होते हैं तो हम उसको कैसा भी कस्टमाइज कर सकते हैं हमारे हिसाब से, ठीक है। तो फैक्ट्री में बनेंगे, सारी जो भी यू कैन से कंडीशंस है वो फैक्ट्री की रहेगी, साइट की नहीं रहेगी। और आपको ये पता होगा अगर आपने थोड़ा सा भी इंजीनियरिंग पढ़ा है तो फैक्ट्री में क्या होता है, थोड़ा कंट्रोल, क्वालिटी कंट्रोल अच्छा होता है हमारे पास, तो उससे एरर जो होता है वो हमारा कम हो जाता है, तो वो एक इसका एडवांटेज है। PEB are gaining popularity due to their versatility. देखो हर जगह यूज होने लग गया आजकल, ये बड़े बड़े कोई मैरिज हॉल भी आपको बनाने हैं तो वहां भी यूज हो जाएंगे ये, कोई बड़े बड़े क्लब हाउसेस बनाने वहां यूज हो जाते हैं। इंडस्ट्री में तो नो डाउट यूज हो ही रहे हैं, जैसा आप आपकी स्क्रीन पे एक इमेज देख सकते हो, शेड्स वगैरह में तो सब जगह यूज हो रहे हैं।
तो और एग्रीकल्चर के लिए जैसे मैंने आपको बताया था, तो एग्रीकल्चर में हमारे पास बार्न होती है, है ना, या सिलोस टाइप की, सिलोस तो नहीं कहूँगा, बार्न कह सकता हूँ, या कोई स्टोरेज हाउसेज है ऐसे, वहाँ हम यूज कर सकते हैं। फोर्थ क्या है, the modern construction industry recognise the benefit, इसके बहुत सारे बेनिफिट है, तो आजकल बहुत यूज हो रही है, लेबर कॉस्ट कम है, आपको कुछ ही लेबर्स चाहिए जो सिर्फ असेंबलिंग के टाइम पे काम आएंगे, उसके अलावा आपको ज्यादा जरूरत पड़ेगी नहीं। सस्टेनेबिलिटी भी है इसमें, क्योंकि रिसाइकलिंग फिर से है इसमें, तो इको फ्रेंडली होगा वो। तो कहने का मतलब ये चार या पांच पॉइंट जो है आपके सामने दिख रहे हैं, ये प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग के बारे में है। प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग ऐसी बिल्डिंग होती है जो उन कंपोनेंट से या उन सेक्शन से मिलकर बनाई जाती है जो फैक्ट्री में पहले से बन के आते हैं, हम उसको बस साइट पर आके सीधा असेंबल करके बना देते हैं। क्योंकि वो फैक्ट्री में बन रहे होते हैं तो प्री इंजीनियर्ड होते हैं, हम उस पर पहले ही सारे के सारे एनालिसिस डिजाइन कर चुके होते हैं, हम और वहां पे अच्छा क्वालिटी कंट्रोल रख सकते हैं, तो उससे हमको एक स्टेप एडवांटेज मिल जाता है साइट पे। तो साइट पे आके हमको उन चीजों के बारे में सोचना नहीं पड़ता, बस हम असेंबल करते हैं और काम आगे बढ़ाते हैं, तो टाइम सेव होता है और कॉस्ट भी सेव होती है। अब इसमें एक चीज और हम यूज करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं Tapered Section. यहाँ पे जैसे सस्टेनेबिलिटी की बात कर रहा हूं मैं, इकोनॉमिक चीजों की बात कर रहा हूं, तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, सेक्शन पूरा का पूरा यूज नहीं करते। जैसे फॉर एग्जांपल आप अभी एक साइड में देख सकते हो कि आपको जो सेक्शन दिख रहे हैं वो थोड़ा सा टेपर्ड है। टेपर्ड का मतलब ये होता है कि सेक्शन की जो डेप्थ है वो कांस्टेंट नहीं है, वो चेंज हो रही है। जैसे अगर मैं किसी सेक्शन की बात करूं I S M B three hundred, that is Indian standard mid beam, अगर मैं ये बात करूं थ्री हंड्रेड, तो उसकी थ्री हंड्रेड एम एम डेप्थ होगी स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। बट इन केसेस में ऐसा नहीं होता, हम डेप्थ को चेंज करते हैं, एक जगह कुछ कम रहती है, दूसरे सेक्शन पे थोड़ी ज्यादा हो जाती है। आप जैसे राइट हैंड साइड सेक्शन में नीचे की तरफ देख सकते हो, यहाँ पे हमारे पास क्या है, नीचे क्या है थोड़ी कम है और ऊपर जाते जाते ये कॉलम क्या हो गया, थोड़ा सा वाइड हो गया। अब ऐसा क्यों करते हैं? देखो आप लोगों ने अगर आरसीसी पढ़ा है या आप लोगों ने थोड़ा भी स्ट्रक्चरल एनालिसिस पढ़ा है तो आप लोगों को ये पता होगा कि जब अपन पोर्टल फ्रेम्स जब हम लोग एनालाइज करते हैं तो हम ये देखते हैं कि पोर्टल फ्रेम्स के केसेस में क्या होता है, जो जॉइंट होता है ना वहां पे बेंडिंग मोमेंट ज्यादा जनरेट होते हैं in relation to the you can see any other portion, है ना। अगर दूसरी जगह की अगर बात करें तो वहां पे बेंडिंग मोमेंट कम जनरेट होगा, जॉइंट्स पे ज्यादा जनरेट होगा। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको शेयर करता हूँ, मेरे पास एक आर्टिकल है इंटरनेट का, ये देखिए एक आर्टिकल है, मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा। Bending moment diagram for frames, frames जो होती है जो हमारे जनरल इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए यूज होती है, तो उसमें आप लोग देखोगे यहाँ पे इन्होंने बेंडिंग मोमेंट डायग्राम्स हमें कुछ बता रखे हैं। जैसे मान के चलो एक पोर्टल फ्रेम है जिसके ऊपर एक यूडीएल आ रहा है, तो इसका bending moment diagram it will go something like this. तो देखो it is the bending moment diagram, है ना। तो देखो सपोर्ट्स जो है इसमें ध्यान रखना, आप नीचे फिक्स सपोर्ट्स है जो कि जनरल इन केस होते हैं, तो आप देखोगे तो यहाँ पे मूवमेंट्स जो है वो ज्यादा जनरेट हो रहे हैं इस जॉइंट पे, जैसा कि मैंने आपको कहा। इसके रिलेशन में जो नीचे हमारा फिक्स सपोर्ट है वहां पे क्या है, थोड़े कम है। तो कहने का मतलब जॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट ज्यादा है, नीचे कम है। तो हम एक ही सेक्शन पूरा का पूरा नीचे से लेके ऊपर तक प्रोवाइड नहीं करते। हम लोग क्या करते हैं, सेक्शन की जो डेप्थ है, है ना, या जो आप कह सकते हो जो वाइडनेस है वो नीचे थोड़ी कम रखेंगे क्योंकि जरूरत नहीं है, नीचे कम बेंडिंग मोमेंट है तो हम उसको थोड़ा कम रखेंगे। ऊपर जाते जाते तो उसको क्या कर देंगे, हम थोड़ा चौड़ा कर देंगे। क्यों? क्योंकि ऊपर बेंडिंग मोमेंट ज्यादा है और वहां पे ज्यादा जरूरत है।
Same goes for the rafter also, जो ऊपर हमारा ट्रस के केसेस में या हमारे इंडस्ट्रियल केसेस में जो राफ्टर लगेगा या जो मेन हमारा ऊपर बीम वाला मेंबर होगा उसमें भी ऐसे हो रहा है, बेंडिंग मोमेंट हमारा उस हिसाब से चेंज हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे हमारा सपोर्ट पे ज्यादा है तो हम यहाँ पे उसको थिक कर देते हैं, बीच में ज्यादा तो थोड़ा पतला कर देते हैं, काइंड ऑफ दैट। सिमिलरली आप देखो कोई भी अगर आप लोड लोगे ना तो आपका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ऐसे ही बनेगा। आप यहाँ पे एक पॉइंट लोड भी अगर लगा रहे हो सिंपल सा, तो it is going to be like that. Support पे आपका बेंडिंग मोमेंट क्या है, ज्यादा है in relation to the bottom part. तो हम नीचे थोड़ा सा थिन रखते हैं, ऊपर जाते हैं तो उसको क्या करते हैं, थोड़ा सा थिक कर देते हैं। ओके, तो मैं आपको फिर से यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल इसमें तो देखो नीचे हमारा थिन है, ऊपर जाते जाते क्या हो गया, ये पूरा का पूरा थिक हो गया। तो लाइक दैट। सिमिलरली सपोर्ट से भी हमारा जो बीम जो राफ्टर है वो भी वहां पे थिक है और ऊपर जाते थे पतला हो गया। तो that's why what we use generally, हम ऐसा यूज करते हैं Tapered Section, इनको टेपर्ड कहते हैं, टेपर होना। तो क्या होता है, it optimizes the weight, sorry it optimizes the weight and enhance the structural integrity. मैंने बता दिया। जैसे नैरोइंग प्रोफाइल यूज होती है, जैसे मटेरियल कम यूज होता है, मटेरियल कम यूज होता है तो ऑब्वियस बात है कॉस्ट रिड्यूस होगी, इकोनॉमी रहेगी हमारे पास चीजें। Functionality lies in the ability to withstand various forces including tension, compression, सब झेल लेता है ये, तो that's a very good thing. तो बाकी हम लोग क्या करते हैं, जनरली लीनियर यूज करते हैं, मतलब एक ही पूरा का पूरा I section खड़ा कर दिया, ऊपर भी एक I section खड़ा कर दिया, तो उसमें पैसा भी ज्यादा लगता है और वेट भी ज्यादा आ जाता है बेफालतू का, वो जरूरत नहीं है, तो उसके लिए हम लोग ऐसा पर्पज यूज करते हैं। नाउ, uh, इसमें, uh, जो understanding the mechanics of tapered section aids in a better construction property, जो मैकेनिक्स तो मैंने आपको बता दी, बेंडिंग मोमेंट जैसा जनरेट हो रहा है उस हिसाब से हम लोग यूज कर रहे हैं, तो it leads to the cost effective solution, है ना। तो ये कॉस्ट इफेक्टिव रहता है थोड़ा सा और हमारे सस्ता भी पड़ जाता है, ठीक है। तो हम इसमें Tapered Sections यूज करते हैं। ये बेनिफिट्स है कुछ जिसके बारे में मैंने बात करी है वही है, है ना, सारे के सारे बेनिफिट्स। कॉस्ट एफिशिएंट है, डिजाइन की फ्लेक्सिबिलिटी है, superior strength to weight ratio मिल जाता है हमको, लाइटर सेक्शंस बनते हैं जो कि साइट पे जाके इजीली फैब्रिकेट हो जाते हैं, ठीक है ना। हम इसको यूज इसलिए करेंगे कि इनिशियली तो डिजाइनिंग में थोड़ा कॉम्प्लेक्स रहता है, जो मैं थोड़ा आपको आज बताऊंगा मॉडलिंग करना, बट जनरली फिर आगे जाके हमको लॉन्ग टर्म में क्या होता है कि पैसा अच्छा हमारा खासा सेव हो जाता है इसमें। Tapered section are less familiar to some construction team, obviously बात है, मार्केट में आपको देखें ना तो Tapered Sections बनाने वाले को थोड़े कम मिलेंगे, बाहर बहुत है, जैसे टेकला स्ट्रक्चरल डिजाइनर या टेकला स्ट्रक्चर्स में मैंने कुछ एक जनों से बात भी करी थी, मैं मिला भी था, तो यूएई की बात करें या हम बाहर के किसी यूरोपियन कंट्रीज की अगर भी आप बात करो तो वहां पे लोग ये चीज कर रहे हैं ना, they are doing it very fine, और वो इंडस्ट्रीज में इसको इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे थोड़ा अभी कम है, बट आई होप आने वाले टाइम में विल स्टार्ट विद, ठीक है। यूनिकनेस रहेगी इसकी एक, है ना। फैब्रिकेशन के टाइम पे हमको थोड़ा हो सकता है कि कॉस्ट थोड़ा ज्यादा लगे क्योंकि कनेक्शन अलग तरीके से डिजाइन होंगे, बट इन लॉन्ग रन वो एक टीम के लिए क्या होता है, profitable you can say business होता है। मेंटेनेंस कंसिडरेशन जैसा स्टील का होता है वैसा हमको ये भी यहाँ पे भी देखना होता है, ठीक है। So these are the things that is, uh, हमको जो पीबी में सोचना चाहिए या हमें जो पीबी में पता होना चाहिए। अब बात याद आई कि इसको बनाए कैसे, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए देखो मेरे पास एक ड्राइंग है, हम उस ड्राइंग के अनुसार बनाएंगे। मैंने आपके सामने एक ऑटोकैड की ड्राइंग अभी शेयर कर रखी है। ये ऑटोकैड की एक सिंपल हमारी पीईबी का एक ट्रस है, उसकी एक ड्राइंग है, एक रिजिड फ्रेम है। ओके ना, ये ड्राइंग पढ़नी कैसे, सबसे पहले तो हमको पढ़नी आनी चाहिए, ठीक है ना। जब तक ड्राइंग पढ़ नहीं पाओगे, बता नहीं पाओगे, बना नहीं पाओगे कि कैसे बना। तो अपन इसको ई टैब में बनाएंगे। तो देखो यहाँ पे नीचे तक हमको सेंटर टू सेंटर सारी डिस्टेंसेस जो है वो एमएम में है। सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस दे रखी है हमको एक two four zero seven eight, that is twenty four point zero seven eight metre, ठीक है। सेंटर टू सेंटर है। एक बाहर से भी है, दैट इज two four seven nine, ठीक है नहीं, बाहर से पूरे डिस्टेंस है। एक ये दे रखी है। और मेन जो चीज है वो यहाँ है, दैट इज ये जो चार चीजें हैं, वो ये चार की चार चीजें हर एक मेंबर के लिए, इस वर्टिकल कॉलम मेंबर के लिए भी है, राफ्टर मेंबर के लिए भी है, तो जो हमारा जो बीम मेंबर है उसके लिए भी है, और सिमिलरली इधर वाले के लिए भी है, क्योंकि इधर से थोड़ा सा वो हमको तिरछा लगेगा तो हम इसको समझते हैं ऊपर वाले को, ठीक है। एनोटेशन एक ही तरीके का। तो हर एक सेक्शन के पास में हम अपने हमें कुछ ऑप्शंस दिखेंगे। जैसे यहाँ पे आ रहा है मेंबर लेंथ, तो मेंबर लेंथ मतलब यहां से लेकर यहां तक की क्या मेंबर लेंथ है, वो यहाँ पे बैलेंस बता रखी है। बैलेंस का मतलब मैं बाद में बताता हूँ। दूसरे मेंबर की यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेंथ है वो बता रखी है six thousand, that is six six metre, ठीक है, क्योंकि हम मीटर में लेके चलेंगे। अब देखो उसके ऊपर आता है inside F L. Inside F L का मतलब है इनसाइड फ्लेंज। अब देखो ये है एक I section he, but varying length का आई सेक्शन। तो इसकी इनसाइड फ्लेंज मतलब ये जो नीचे वाली जो फ्लेंज है उसकी जो थिकनेस है या उसकी जो प्रोफाइल है वो दे रखी है। उसकी प्रोफाइल दे रखी है one eighty by six, that is one eighty M M wide है वो, और उसकी जो थिकनेस है वो कितनी है, सिक्स एम एम की थिकनेस। आपको स्टील स्ट्रक्चर्स का अगर थोड़ा सा नॉलेज है तो you will get this point. one eighty M M क्या है उस फ्लेंज की विड्थ है, और सिक्स एम एम क्या है उसकी थिकनेस है। और उसके ऊपर जो चल रहा है वेब, हमारा वेब जो बीच का एरिया था, वेब जो है वो 600 टू 300 है, मतलब जो छोटा वाला हिस्सा है वहां पे 300 एम एम डेप्थ है और जो बड़ा वाला हिस्सा है वहां पे 600 एम एम डेप्थ है, मतलब 600 से 300 पे वेरी कर रहा है ये डेप्थ। यहाँ 600 थी, यहाँ जाते जाते 300 हो जाएगी। और उस वेब की थिकनेस कितनी है, 5 एम एम, ठीक है। सिमिलरली फिर ऊपर है आउटसाइड फ्लेंज। आउटसाइड फ्लेंज मतलब ये बाहर वाली फ्लेंज, ऊपर वाली फ्लेंज, ये कितनी है 180 एम एम वाइड वही, और 6 एम एम की क्या है इसकी विड्थ। तो सेम यही प्रोफाइल हमारी चल रही है, बट ध्यान रखिएगा यहाँ पे 600 से 300 जा रही है, उसके बाद 300 की कंटिन्यूस, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो 300 इंटू फाइव, ठीक है। तो एक ये चीज का ध्यान रखना है। सिमिलरली नीचे हमारा जो पूरा आई सेक्शन कॉलम है वो भी है, वो यहाँ से नीचे से लेके पूरा ऊपर तक अराउंड 7394 की क्लियर हाइट है यहाँ तक, ठीक है। तो 7394 में क्या है, देखो यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा जूम करके बताऊं तो आपको 300 से 600 पे हमारा वेब जा रहा है 5 एम एम की थिकनेस के साथ, और इनसाइड फ्लेंज जो है वो है 180 M M wide by 80 M M thickness, और जो हमारा आउटसाइड फ्लेंज है वो है 180 M M wide by 6 M M thick, ठीक है। अंदर वाला थोड़ा सा ज्यादा थिक है, बाहर वाला कम थिक है। तो जो ड्राइंग जो बन के आई है, हम इसको क्या करेंगे, एक बार इसी एक फ्रेम को ईटैब में बना के देखेंगे कि कैसे हम लोग Tapered Section बना सकते हैं। मेनली मेरे इस वीडियो लेक्चर का ये मोटिव रहेगा कि आप Tapered Sections कैसे बना सकते हो, है ना। पीईबी तो चलो ठीक है, आप पूरी बिल्डिंग बनाओगे, सब कुछ काम करोगे, वो एक पूरा एक बहुत बड़ा यू कैन से प्रोसेस हो जाता है, but the main concept is PEB structures में हमारा जो Tapered Section है वो हम कैसे बना सकते हैं Etabs में, क्या हमारे पास कोई फीचर्स है, अगर फीचर है तो हम कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलो let's start, let's go into the ETAB first here. Okay, Just keep it here and will hit on new model. हम लोग न्यू मॉडल पे क्लिक करेंगे। कुछ सेटिंग्स जो आपको आपके हिसाब से चूज करनी है आप चूज कर सकते हो। मेरी डिस्प्ले सेटिंग में सारा इंडियन स्टैंडर्ड लेके चलूंगा। आई प्रेस ओके। कोड्स मेरे वही हैं। अब आते हैं यहाँ पे यूनिफॉर्म ग्रिड स्पेसिंग। आपकी ग्रिड स्पेसिंग कितनी है, आपको ग्रिड स्पेसिंग कैसे रखनी है। तो number of line in X direction, अगर आपको ध्यान हो तो हम जो ई टैब जब भी यूज करते हैं तो ई टैब में हमारे पास क्या होता है, एक्स हमारी इस तरफ होती है और वाई जो है हमारी हॉरिजॉन्टली दूसरी तरफ होती है, जेड हमारी वर्टिकल होती है, ठीक है। तो क्योंकि हमारा ट्रस है तो उसका मेनली या जो हमारा पोर्टल फ्रेम है उसका एक कॉलम यहाँ आएगा और एक कॉलम यहाँ आएगा, ठीक है। तो इसके बीच की जो दूरी है वो हमें चाहिए। तो मैं यहाँ पे आउटर टू आउटर डिस्टेंस लूंगा, वो मैं आपको अभी बाद में बताऊंगा कि मैं आउटर टू आउटर क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि वो कॉलम्स अंदर ही बनेंगे। तो आउटर टू आउटर अगर डिस्टेंस की हम लोग बात करें हाल फिलहाल यहाँ पे, तो मैं आपको समझाता हूँ। एक बार मैं ये PPT बंद कर देता हूँ सो दैट की थोड़ा शेयरिंग में आसानी हो। Let's go on to AutoCAD. तो ऑटोकैड में आप लोग देखोगे यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो है हमारी आउटर टू आउटर की 24794, दैट इज 24.794। अभी मैं इसको आपको समझाने के लिए 25,000 कर लेता हूँ, दैट इज 25 मीटर कर लेता हूँ, ठीक है ना, थोड़ा आसानी रहेगी समझाने के हिसाब से। तो 25 के हिसाब से तो मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे ये हमारा जो पूरा होगा वो क्या होगा, 25 मीटर, ठीक है। तो ये हमारी एक लाइन होगी, एक ग्रिड लाइन, वन नाम दे सकते हो आप, और ये आपकी दूसरी ग्रिड लाइन एक्स डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। आप एक तीसरी ग्रिड लाइन भी ले सकते हो बीच में सेंटर के हिसाब से, ठीक है, तो वो भी हम लोग कर लेंगे। और उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, 25 का उस तरफ से हाफ करना पड़ेगा, तो आप उस हिसाब से क्या कर लोगे, आधा हो जाएगा, दैट इज 12.5, 12.5 करेंगे तो उस हिसाब से हमारा हो जाएगा, ठीक है। That is it is going to be 12.5 and 12.5, ठीक है, तो ऐसे कर लेते हैं। और सिमिलरली अब इधर कितना चलना है वाई में, वाई में how much we need to move, अब वो डिपेंड करता है कि आपकी कितनी बेस है। इस ड्राइंग में बेस नहीं दे रखी, बेस इन द सेंस कि आपके और इधर कितने कॉलम, कितना यू कैन से बढ़ रहा है, आपका ट्रस कितना आगे बढ़ रहा है। मान के चलो हम 10-10 मीटर पे बढ़ा देते हैं, है ना, 10-10 मीटर पे हम लोग यू कैन से दो सेक्शंस ले लेते हैं। तो अब उस वैल्यूज को हमको कुछ नहीं करना, सिंपली यहाँ पुट करना है। तो number of grid line in X direction, X direction में कितनी है, 3 ग्रिड लाइन है, 3 लिख देते हैं। Number of lines in Y direction, Y में भी हम 3 लाइन ले रहे हैं। और spacing of grid in Y section, Y in X direction, sorry X direction में कितनी स्पेसिंग है, 12.5 12.5 की, तो 12.5 हो जाएगी। और वाई डायरेक्शन में कितनी है, 10 की है। अब यहाँ पे पूछता है, ये तो होगी ग्रिड, अब यहाँ पे पूछता है कि सैंपल स्टोरी डाटा, आपका स्टोरी कितना, अभी हमारा एक ही स्टोरी, ओनली वन स्टोरी। और वन स्टोरी पे अगर आप देखोगे तो हम लोग यहाँ पे ना क्लियर हाइट यूज करने वाले हैं। मैं इसको हटा देता हूँ, डिलीट क्लियर ऑल ड्राइंग्स। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये क्लियर हाइट यूज करेंगे 7394 जो यहाँ तक की, और इसके ऊपर हमारा ये ऊपर वाला जो बीम है वो आके रेस्ट करेगा, और देन कनेक्शन जो है वो अलग तरीके से डिजाइन होते हैं पूरे, ठीक है। तो 7394 है तो 7.3 है, तो मैं यहाँ पे 7.3 लिख लेता हूँ, 7.3 सॉरी नंबर ऑफ स्टोरी पूछ रहा है, number of story is one, typical storey height seven point three है, बॉटम स्टोरी अभी कुछ है नहीं, मैं फिर भी सेवन पॉइंट थ्री डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हाल फिलहाल काम पूरा। And just press okay, grid on this select है, मैं इसको ओके कर देता हूँ। कुछ भी अगर ग्रिड में गड़बड़ी हो तो we can change it afterward, हम बाद में चेंज भी कर सकते हैं सारी चीजों को, अनटिल अनलेस एनालिसिस वगैरह नहीं हुआ हो, ताकि क्या पहले काम फटाफट हो जाए तो ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो देखो कुछ इस तरीके से हो गया। इधर की हमारी जो डिस्टेंस है वो twelve point five, twelve point five है और बाकी टेन टेन मीटर के हमारे, वैसे टेन मीटर नहीं होगा, थोड़ा कुछ ज्यादा ही होना चाहिए, बट ठीक है वो उधर समझेगा, इधर का अपना मेन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस जगह पे और इस जगह पे हमारे मेन दो कॉलम्स Tapered Section हम, अ, खड़े करेंगे और उनको ऐसे ऊपर कनेक्ट करेंगे। तो it will look something like this. यहाँ से एक कॉलम खड़ा होगा, यहाँ एक कॉलम खड़ा होगा and they will joint up like this, कुछ इस तरीके से ज्वाइन होंगे। तो ये Tapered Section होंगे। तो चलो ये स्टार्ट करते हैं हम लोग। अब ये करने के लिए सबसे पहले एक बात हमको डिफाइन में जाना है, सॉरी डिफाइन में जाना है हम लोगों को। डिफाइन में जाके मटेरियल प्रॉपर्टी में जाना है, ऐड न्यू मटेरियल। आपको मटेरियल बताना पड़ेगा, आप स्टील यूज कर रहे हो तो कौन सा स्टील यूज कर रहे हो। तो मैं इंडियन सेक्शन, इंडियन रीजन में मटेरियल में स्टील में इंडियन में एफ थ्री फोर्टी फाइव लेके चल रहा हूँ। ओके कर देता हूँ इसको और ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो हाल फिलहाल बाय डिफॉल्ट मेरा पहले से एक्चुअली ऐड था, मैं डिलीट कर देता हूँ इसको, तो पहले से मेरा यहाँ पे ऐड पड़ा हुआ है, ठीक है, तो इसको ओके कर देता है। तो सबसे पहला स्टेप होता है मटेरियल डिफाइन करना। फिर करते हैं सेक्शन। सेक्शन में जाएँगे, सेक्शन में जाके फ्रेम सेक्शन, फ्रेम सेक्शन में हम लोग अब देखो यहाँ पे क्या होता है, हमको खुद के फ्रेम सेक्शंस बनाने पड़ेंगे इस बार। क्यों? क्योंकि हमारी फ्लेंज की थिकनेस चेंज हो रही है। मैंने आपको बताया था इनसाइड फ्लेंज की थिकनेस कुछ अलग है और आउटसाइड फ्लेंज की थिकनेस अलग है, और डेप्थ जो है वो कहीं तीन सौ है कहीं छह सौ है। तो ऐसा नहीं है कि आप I S M B three hundred ले लो या I S M B six hundred सीधा ले लो, नहीं, हमको प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या करनी पड़ेगी, खुद डिफाइन करनी पड़ेगी। तो let's click on add new property है, ओके। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक स्टील के आई सेक्शन पे क्लिक करेंगे और स्टील के आई सेक्शन का एक हमारे पास क्या होगा, डायलॉग बॉक्स आएगा और हम खुद हमारा क्या करेंगे, प्रॉपर्टी बनाएंगे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ Tapered Section टाइप ये होगा, तो मैं इसको लिख दूंगा टी अंडरस्कोर तीन सौ, ठीक है, एक थ्री हंड्रेड एम एम का चल रहा है, क्रॉस अंदर की थिकनेस एट है, क्रॉस बाहर की थिकनेस छह है, ठीक है। मतलब आप आइदर वे इसको कुछ भी ले सकते हो, क्योंकि सॉरी मैं अभी वेब की बात कर रहा हूँ, तो वेब के केस में मैं क्या करूंगा, वेब की तो एक ही थिकनेस है, वेब की तो चेंज नहीं हो रही, तो वेब की थ्री हंड्रेड टू सिक्स हंड्रेड वेरी कर रहा है और पांच एम एम की थिकनेस है, तो मैं इसको लिख दूंगा थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय फाइव, ताकि मुझे इससे ध्यान रहेगा। मैं यहाँ डब्ल्यू भी लिख देता हूँ, डब्ल्यू लिखने से क्या होगा, Tapered Section रहेगा, क्योंकि टेपर्ड में मेरे को उसको यूज करना है बाद में। वेब सेक्शन बनाना है तीन सौ बाय पांच का, ठीक है। मटेरियल जो है वो एफ फोर्टी फाइव ही है, सही है, वो जो हमारा है। अब यहाँ पे डेप्थ आ रही है तो आप डेप्थ डाल दो, थ्री हंड्रेड डेप्थ है आपकी टोटल पूरी की पूरी, ठीक है। और टॉप फ्लेंज की विड्थ, अब फ्लेंज की थिकनेस की बात आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग फ्लेंजेस का काम लेंगे, तो टॉप फ्लेंज में मतलब ये जो वाली फ्लेंज है वो कितनी हमारी, तो इसमें आप आउटर ले लो, बाद में जब मोड़ना होगा हमको उसको अगर रोटेट करना होगा तो विल रोटेट इट डाउन। अभी आप क्या करो, आउटर वाली को क्या मान लो, टॉप फ्लेंज की विड्थ मान लो। तो अगर हम लोग ड्राइंग में जाके देखेंगे तो हमारी जो इधर की है वो है वन एटी बाई सिक्स और इधर है वन एटी बाई एट की, ठीक है। बाहर वाली जो है वो सिक्स एम एम थिकनेस की है और जो अंदर वाली है वो एट एम एम की है। तो वन एटी, वन एटी तो विड्थ तो डाल देता हूं मैं वन एटी यहाँ पे, और बॉटम फ्लेंज की भी जो विड्थ है वो भी वन एटी है मेरे पास, ठीक है।
अब टॉप फ्लेंज की थिकनेस कितनी थी अभी अपन ने देखी थी छह एम एम, ठीक है, और जो बॉटम फ्लेंज की थिकनेस है वो है आठ, ठीक है। नीचे वाली जो है वो थोड़ी सी क्या है, मोटी है, बाहर वाली क्या है थोड़ी सी कम। वेब की कितनी थिकनेस है, वेब की पाँच है, तो मैं पाँच लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा मेंबर हो गया पूरा का पूरा, जो तीन सौ वाला चल रहा है नीचे से, वो हो गया पूरा का पूरा, ठीक है। थ्री हंड्रेड एम डेप्थ हो गई, जस्ट एक क्रॉस चेक कर लेते हैं, वन एटी, वन एटी हो गया, सिक्स और एट हो गया एंड फाइव हो गया। फिलेट रेडियस आप कुछ देना चाहो तो हाल फिलहाल दे सकते हो, अभी चलेगा, ठीक है ना। फिलेट रेडियस वैसे होती है क्योंकि रोल सेक्शंस होते हैं तो उस हिसाब से कुछ प्रॉपर्टी मॉडिफायर्स डालना चाहो तो यू कैन इजीली इनपुट, मैंने पिछले वीडियोस में बताया इसके बारे में। अभी just for simplicity I press okay. Okay, तो ये तो एक सेक्शन बन गया। सिमिलरली इसी को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ, तो let's go add a copy of the property, ठीक है। इस, इसी प्रॉपर्टी की कॉपी बना लेते हैं अपन। नाम सिंपल यही फॉर्मेट रखते हैं अपन ताकि याद रहेगा हमें। बहुत बार मैंने देखा है बच्चों को कि वो नाम ऐसे डाल दे रहे T one T two T three W one W two, बाद में बहुत मुश्किल आती है, ठीक है। बाद में फिर क्या है ना, वो याद नहीं रहता। तो लेट्स सिक्स हंड्रेड बाय फाइव ऐसे लिख देते हैं ताकि मुझे याद रहेगा ये सिक्स हंड्रेड वाला वेब है, ठीक है। तो टोटल डेप्थ सिक्स हंड्रेड है, बाकी सब चीजें तो सेम ही है, सिर्फ डेप्थ ही चेंज हो रही है, बाकी तो कुछ चेंज हो नहीं रहा उस केस में। वन एटी एम एम है, ये भी वन एटी एम एम है, टॉप फ्लेंज की थिकनेस सिक्स है, इसकी ये है और इसकी ये हो गई। ओके, तो मैं इसको ओके कर दूंगा, आई प्रेस ओके हियर। तो हमारे पास दोनों सेक्शन बन गए, ठीक है। अब लगे हाथ हमें ऊपर वाले सेक्शंस भी बनाने हैं। ऊपर वाले सेक्शंस इन द सेंस जो ऊपर हमारा टॉप जो परलिन मेंबर्स हैं, सॉरी राफ्टर मेंबर्स हैं वो, अब वो भी आप देखोगे तो ऑलमोस्ट वो सेम ही है। द थिंग इज दैट कि उसमें इंटरनल और आउटर जो हमारी फ्लेंजेस है वो दोनों सेम है, वन एटी बाई। तो अब मैं क्या करूंगा, उसके लिए उसकी कॉपी ही ऐड कर दूंगा। तो ये जो थ्री हंड्रेड वाला हमारा जो पहले था उसी की हम ऐड कॉपी कर देंगे प्रॉपर्टी, और इस बार हम वही that is T underscore web underscore three hundred by five, और इस बार अंडरस्कोर में आर लगा दूंगा, तो मेरे को याद आना है ये राफ्टर की प्रॉपर्टी, ऊपर की प्रॉपर्टी, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं चेंज करना आपको, बस ये बॉटम फ्लेंज की थिकनेस भी सिक्स कर देनी है, क्योंकि दोनों में हमारे पास क्या है सिक्स सिक्स है। मैं इसको ओके कर दूंगा। ओके, तो ये कॉपी ऐड हो गई। सिमिलरली सिक्स हंड्रेड वाले में भी ऐसे करूंगा क्योंकि उसमें भी हमको चाहिए, तो ऐड मॉडिफाई एंड सिमिलरली यहाँ पे मैं अंडरस्कोर, सॉरी मॉडिफाई हो गया वो गलती से, हमको उसको कॉपी करना है, copy property. Okay, let's move it here, T underscore W underscore, नाम आप कैसा भी डाल सकते हो, इट्स नॉट फिक्स, आप आपको समझने के हिसाब से। यहाँ भी मैं इसको सिक्स कर देता हूँ, प्रेस ओके, ठीक है। तो डन, दो प्रॉपर्टीज हमारी कॉलम में चलेगी, ये दो प्रॉपर्टीज हमारी कहाँ चलेगी, वेब में चलेगी। अब इनको जोड़ेंगे कैसे, है ना, we are going to mix it, वो हमको मेनली यहाँ पे देखना है, ठीक है। तो आई प्रेस ओके हियर, नहीं ओके करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, Tapered Section जो है उसको बनाएंगे, उसको बताएंगे। Tapered Section यहाँ नहीं बनेगा ड्राइंग में, Tapered Section यही फ्रेम की प्रॉपर्टी में ही बनेगा। कैसे बनेगा, ऐड न्यू प्रॉपर्टी में जाएंगे हम लोग, और अब यहाँ पे जो सेक्शन टाइप है ना, यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे नॉन प्रिज्मेटिक ऑप्शन।
अब देखो नॉन प्रिज्मेटिक, प्रिज्मेटिक का मतलब ये होता है कि जब किसी मेंबर की प्रॉपर्टीज उसकी लेंथ के अलोंग अगर कांस्टेंट है, that is going to be known as a prismatic, जो कि मैं आज तक आपको बताता हुआ आया हूँ। जैसे कोई बीम होती है 250 बाय 500 mm की, तो 250 बाय 500 mm इधर भी उतना ही है और 2-3 मीटर जितनी लंबी बीम है वहां उस कोने में जाओगे तो भी आपको बी और डी उतना ही मिलेगा, दैट इज 250 बाय 500, 250 बाय 500। बट यहाँ पे तो टेपर्ड हो रहा है, तो that is going to be non prismatic. तो मैं नॉन प्रिज्मेटिक पे सिंपल क्लिक करके और ओके कर दूंगा, तो यहाँ पे ई टैब का क्या होगा, अपना एक डायलॉग बॉक्स आएगा। तो ये डायलॉग बॉक्स है, ठीक है। तो इसका प्रॉपर्टी का नाम दे देते हैं, अपन एक कॉलम बना दे तो सी अंडरस्कोर, और हम क्या बना रहे हैं, 300 से हम लोग जा रहे हैं 600 पे, और ये है भाई हमारा कुछ 5 एम एम थिक, ठीक है। बाकी की प्रॉपर्टीज में नहीं डाल रहा, अभी यही डाल रहा हूँ। अब नीचे देखो यहाँ पे इसका डायग्राम आ जाता है, इधर इसका एक you can say cut view आ जाता है पूरा का पूरा, और यहाँ पे आता है स्टार्ट सेक्शन। आप स्टार्ट कहाँ से कर रहे हो, तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ मेरे 300 वाले से, ठीक है, क्योंकि नीचे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है 300 से, ऊपर कहाँ तक जा रहा है हमारा 600 तक। मैं ड्राइंग में आपको फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो नीचे हम लोग 300 से चालू हो रहे हैं और ऊपर हम कहाँ तक जा रहे हैं 600 तक, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेक्शन यूज करूंगा हमारा जो वेब वाला था 300 बाय 5 वाला, वो स्टार्ट हो रहा है, और एंड सेक्शन क्या है, एंड सेक्शन होगा हमारा 6 वाला, दैट इज 600 बाय 5। तो आप देखो यहाँ पे नीचे हमारा डायग्राम कुछ इस तरीके से बन गया। लेंथ प्रोपोर्शनली चल रही है, उसकी लेंथ एक्चुअल में है कितनी वो आपको यहाँ डालनी पड़ेगी। अब देखो लेंथ हम क्या ले रहे हैं, क्लियर हाइट ले रहे हैं, तो क्लियर हाइट है 7.394, तो 7.394 मैं यहाँ पे ले लूंगा 7.394। एक्चुअल में अगर आप हाइट 1 मीटर के हिसाब से भी करोगे तो वो स्टोरी के हिसाब से ले लेगा, और आप यहाँ डाल दीजिएगा, ठीक है। ना यहाँ पे जो एलिवेशन है, आप देखो एलिवेशन थोड़ा अलग तरीके से दिख रहा है, आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक्सरसाइज करना पड़ेगा, that is show align at this cardinal point. आपको इसको थोड़ा अलाइन करना पड़ेगा। अभी हाल फिलहाल क्या है, यहाँ 300 है और यहाँ सीधा का सीधा 600 है। तो आपको जैसे बॉटम लेफ्ट लोगे तो बॉटम लेफ्ट में देखो आपको जैसी प्रोफाइल चाहिए वैसा ये अटैच कर रहा है। Bottom left in the sense यहाँ नीचे वाला जो लेफ्ट कॉर्नर होगा उस हिसाब से वो बना के आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये उस हिसाब से हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये आपको जो अलाइनिंग पॉइंट है ये देखना जरूरी है, क्योंकि इसी से हमारा मेनली डिजाइनिंग होगी, ठीक है। तो ये हो गया एक बार के लिए, आपको जो भी बॉटम लेफ्ट है ये याद, याद रखना है आपको कि बॉटम लेफ्ट पे मुझे अलाइन करना होगा तब ऐसी प्रोफाइल मुझे मिलेगी। आई जस्ट प्रेस ओके, तो हमारी एक ये प्रॉपर्टी बन गई पूरी की पूरी। सिमिलरली एक और ऐड न्यू प्रॉपर्टी करते हैं, नॉन प्रिज्मेटिक में ओके करते हैं, ऊपर भी तो बनानी है, है ना, पर ऊपर वाली में ध्यान रखो, अगर आप ड्राइंग में जाओगे तो आप देखोगे ये 600 से चालू हो रही है 300 पे खत्म हो रही है, ठीक है। तो आपकी बार हमको रिवर्स करना है, यहाँ पे आपको हमारी 600 आर वाली लेनी, दैट इज राफ्टर वाली, और 300 राफ्टर वाला एंड सेक्शन लेना, और उसको सिंपल वैसे ही आप देख लेना, इसमें टॉप लेफ्ट आई थिंक आएगा, ये टॉप लेफ्ट रहेगा, इसको आई प्रेस ओके, ठीक है। तो हमारे कहने का मतलब दोनों प्रॉपर्टीज बन गई, ठीक है। मैंने इसका नाम जो है वो सही नहीं डाला, मैं इसका नाम सही डाल देता हूँ, कहाँ गया ये रहा। I just go to modify and तो नेमिंग ही सब कुछ है। मतलब मेरा ये मानना है कि लास्ट में एक्चुअली जब आप लोग रिजल्ट को वेरीफाई कर रहे होते हो तब सेक्शंस की प्रॉपर्टी के नाम हम पता नहीं कर पाते, हम भूल जाते हैं, तो फिर उससे पता नहीं लगता है। तो सी अंडरस्कोर ये है 600 से जा रहे हैं हम लोग 300 पे एंड क्रॉस 5, तो 5 ही चल रहा है, ओके कर देते हैं, ठीक है, ओके। अब आता है मेन काम ड्राइंग का, कि ड्राइंग कैसे करना है, ठीक है। तो उसके लिए लेट्स स्टार्ट हियर. मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ यहाँ पे, Just a second, this okay, now let's start. तो हमारा एक कॉलम तो यहाँ बनेगा, जैसे मैंने आपको बताया, कुछ इस तरीके से एक कॉलम यहाँ बनेगा, एक कॉलम यहाँ बनेगा और ऐसे ऊपर बढ़ेंगे। तो थ्री में आपको ये कॉलम कुछ इस तरीके से देखेंगे। अगर मैं इसको वन बोलूं, इसको टू बोलूं, तो ये वन और ये टू कॉलम ऐसे देखेंगे और फिर ऊपर हमारे जो राफ्टर्स हैं वो लगेंगे ऐसे, ठीक है। तो ये हमको बनाना और चेक करना है। तो लेट्स स्टार्ट, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। Let's start make a column. मैं इस एनोटेशन को बंद कर देता हूँ। तो देखो कॉलम बनाने में क्या है, आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, quick draw columns and simple तरीके से। तो let's start with quick draw column. मैं स्टोरी नंबर वन में हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे पहले प्रॉपर्टी सेलेक्ट करनी है, तो मैं हमारी कॉलम वाली प्रॉपर्टी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तीन सौ से हम छह सौ जो जा रहे हैं वाली प्रॉपर्टी ले ली। और कहाँ पे कार्डिनल पॉइंट कहाँ पे चिपकाना था हमको, इसको बॉटम लेफ्ट पे चिपकाना, ठीक है। तो आप नीचे आओगे तो यहाँ पे देखोगे कि कुछ इस तरीके से चिपकेगा पूरा ग्रिड के अंदर की तरफ, क्योंकि हमने आउटर टू आउटर लिया था ना, इसलिए। तो मैं जैसे यहाँ क्लिक करूंगा तो ये कॉलम यहाँ कुछ बन जाएगा। तो let's go here and try to extrude it. Extrude करने से आपको क्या थोड़ा सा समझ में आएगा कि वो कैसा बन रहा है। तो देखो इस तरीके से वो टेपर्ड हो रहा है। इसको आप एलिवेशन में भी देख सकते हो, you can go on to the elevation और आप पहले किसी लाइन का एलिवेशन ले लो and hit apply, okay, get to see it will look something like this, ठीक है। सिमिलरली हमें इधर भी चाहिए एक कॉलम, इस तरफ भी, तो लेट्स गो हियर, बट ये इधर जाते ही देखो क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है, तो आपको वो थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, अलाइनमेंट देखना पड़ेगा। तो let's activate this scene. Bottom left की जगह पे let's try to make it top left. हाँ, टॉप लेफ्ट में काम कर जाएगा, क्लिक करो, वो अंदर की, क्योंकि हम अंदर बनाना चाह रहे हैं, तो that's why that must have to be like that, ठीक है ना। आपको उस हिसाब से ऑफसेट करना जरूरी है। अब ये काम हो गया, एस्केप करके बाहर आ जाते हैं, नहीं तो सेलेक्ट कमांड से भी बाहर से, ठीक है। तो कॉलम्स तो बन गए, मतलब जो हमारे मेन कॉलम वाले जो मेंबर्स है वो बन गए। अब यहाँ से हमको ऊपर जाना है। अब यहाँ से ऊपर जाने का सबसे बड़ा लोचा है, ये आपको ड्राइंग से ऊपर वाला जो हमारा यू कैन से पोर्शन है, वहां पे हमारे पास दो पोर्शन है सर एक्चुअली। पहला वाला जो है वो तो टेपर हो रहा है हमारा इजीली, दैट इज कहाँ से 300 600 से लेके हमारा 300 तक, ओके। यहाँ पे 600 हो, यहाँ जाके 300 हो रहा है, फिर 300 कंटिन्यूस है। बट इनकी लेंथ कितनी है, तो लेंथ आप देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है उसमें बैलेंस लिख रखा है और आगे वाले में 6 मीटर लिख रखा है। तो देखो बैलेंस इन द सेंस जो टोटल है उसमें से 6 तो ये, बाकी का जो बैलेंस होगा वो यहाँ पे होगा, मतलब जो बाकी का होगा वो पीछे की तरफ होगा। तो देखो इसको ड्रॉ करने के लिए आपको एक कच्चा यू कैन से पहले एक इसके अनुसार एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो सपोज एग्जांपल मैं इस आउटर लेंथ से एक लाइन ले लेता हूँ, है ना, किसी भी एक यू कैन से डिस्टेंस की, और सिमिलरली यहाँ ऊपर से जस्ट इसके सेंटर से जहां हमारा एकदम पीक है वहां से एक लाइन ले लेता हूँ नीचे तक, कुछ यहाँ तक। हमको यहाँ पे ना एंगल निकालना पड़ेगा एक्चुअली, क्योंकि ये जो हाइट है ना, ये एंगल हमको कैसे पता पड़ेगा, एंगल पता पड़ेगा यहाँ आपको स्लोप से। तो स्लोप जो है वो टेन बाई हंड्रेड का है और कहें तो वन बाई टेन का है। तो अगर आप एंगल के बेसिस पे निकालोगे तो ये आएगा आपका ऑन एंड अराउंड 5.71 डिग्री कुछ आएगा, ठीक है। तो यस 5.71 डिग्री आएगा। तो let's make a 5.71 degree angle here. So from here we can make it like this. Ortho बंद कर देता हूं मैं, तो टैब 5.71 और मैं इसको हमारे जो पीक है, जो पॉइंट है, वहां तक मिला लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने मिला दिया। अब क्योंकि यहां से इस पीक से नीचे तक हमारे पास कितना है, दैट इज 6000, तो I will press 6000 and I hit enter. तो ये समथिंग कहीं यहाँ आ रहा है, ठीक है। थोड़ा सा गलत बन गया, इसको नीचे बनाना पड़ेगा एग्जैक्टली। तो आई जस्ट गो हियर, और मैं इसके ऊपर एक ओवरराइट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो ओवरराइट में ये बता रहा है, आ रहा है 172, 172 एंगल बता रहा है। 172 एंगल मतलब वही 180 माइनस 172 करोगे तो आपके पास कितना आ रहा है, ये आ रहा है। तो 180 माइनस हमको करना है 5.71 डिग्री, दैट इज 174.29। आई टैब 174.29 पे चलना है मुझे और ऐसे नीचे की तरफ जाना है। अब देखो एग्जैक्टली ओवरलैप हो रहा है वो, और कितना चलना है 6000 तक एंटर कर देंगे, ठीक है। और मैं ऐसा थोड़ा नीचे उसको बंद कर दूंगा। अब इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो बैलेंस लेंथ है ना वो मुझे मिल जाएगी। तो बैलेंस लेंथ कितनी है, अब बैलेंस लेंथ यहाँ से हम ले लेते हैं, ये यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया और हम थोड़ा सा ऊपर क्लिक करेंगे, यार ये 6273, दैट इज 6.273, ठीक है। तो जो बैलेंस लेंथ है वो कितनी है, 6.273 की है। तो कहने का मतलब ये है, अब हमारा काम है, ये पूरी रामायण हमने इसलिए करी क्योंकि हमको अब एक मेंबर बनाना। वो मेंबर कहाँ से चलेगा, वो मेंबर हमारा यहाँ से चलेगा। कितने एंगल पे चलेगा, 5.71 डिग्री पे एंगल पे चलेगा। और कितनी दूरी तक चलेगा, वो दूरी जो हमने अभी यहाँ से बताई, दैट इज आपको मैंने five point, uh, six point two seven three, ठीक है। तो कितना चलेगा, six point two seven three, six point two seven three, ठीक है। और बाकी का 6 बनेगा, सेम वो उधर से बनेगा, फिर तो हम मिरर कर देंगे, कोई इशू नहीं है उसमें। तो ये हमको चीज ध्यान रखनी है। तो ये सारी चीजें हमको ड्राइंग से निकालनी आनी चाहिए, ठीक है। आप अगर खुद खुद डिजाइन कर रहे हो तो एक बार हिट एंड ट्रायल कर सकते हो, कोई एक ये मेरी वाली ड्राइंग है इसी को आप यू कैन से, या इंटरनेट पे बहुत ड्राइंग्स अवेलेबल है, आप उससे भी कर सकते हो, ठीक है। चलो लेट्स स्टार्ट। तो हम आ जाते हैं हमारे इस पहले प्लान वाले सेक्शन में, ठीक है। एंड, uh, लेट्स गो हियर, और मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। इसको कोशिश करना आप लोग प्लान में ना बना के एलिवेशन में बनाओ, ताकि थोड़ा ढंग से बनेगा। तो एलिवेशन को मैं एक्टिवेट रखता हूँ और यहाँ पे मैं क्विक ड्रॉ बीम वाले ऑप्शन पे जाऊंगा और क्विक, uh, ड्रॉ बीम वाले ऑप्शन में आप लोग देखना, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा जो हमने प्रॉपर्टी ले रखी थी, आपको ध्यान हो तो हमने राफ्टर के लिए अलग आर प्रॉपर्टी ली थी, तो वो ये रही, ठीक है। तो ये है हमारे पास 300 बाय 5 और दूसरी है हमारे पास, अ, 600, उम, नहीं ये नहीं चाहिए हमें, हमें चाहिए ये वाली, ठीक है। दैट इज सी 600 बाय 300, जो 600 से 300 पे जा रही है वो वाली चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जब हम एक्टिवेट कर रहे हैं यहाँ हमारे पास नीचे कुछ ऑप्शंस आ नहीं रहे, सिंपल मोमेंट रिलीज के ऑप्शन आ रहे हैं। तो let's go on to simple draw option, क्या पता ड्रॉ ऑप्शंस में आ जाए, ध्यान रखना। यस, ड्रॉ ऑप्शंस में आपके पास क्या होते हैं, एंगल के ऊपर लॉक करने का सिस्टम आपको मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग क्या यूज करोगे, सिंपल ऑप्शन। तो यहाँ हम लोग आ जाते हैं, दैट इज 600 बाय 300, है ना, जो हमारा वो है। और यहाँ ड्राइंग कंट्रोल में आएंगे हम फिक्स लेंथ एंड एंगल, तो हमारा लेंथ और एंगल फिक्स रखना हो गई, fix length and angle 6.3, let's try to make it, uh, 6.273 और 6273। Hmm, now it is good क्योंकि वो mm में डिस्टेंसेस चल रही है, तो it must have to be in mm। Okay, now it is correct and we'll click on to this particular thing. और दूसरी जगह पे क्योंकि सब कुछ फिक्स है तो पहले से दूसरा एंड बता रहा है, तो आपको सिंपल क्लिक करना है दूसरे एंड पे, तो ये बन गया हमारा दूसरा एंड, ठीक है। आई जस्ट एस्केप, मैं बाहर आ जाऊंगा। सिमिलरली इसके आगे वाला भी बनाना है, तो वही हम फिर से सिंपल, uh, क्विक ड्रॉ बीम में जाएंगे और यहाँ पे इस बार हम लोग क्या करेंगे, हमारा सिंपल 300 वाला, हाँ इस बार सिंपल 300 वाला है, तो सिंपल 300 के लिए हमारे पास कोई मेंबर है क्या? हाँ हमारा मेंबर था राफ्टर के लिए, ये रहा 300 बाय 5 वाला, इसको ले लेते हैं हम, ठीक है। और ये सिंपल लेंथ एंड एंगल वही है हमारा, नहीं इसमें ध्यान रखिएगा जो लेंथ है वो कितनी है, six thousand, ठीक है। एंड सिंपली जस्ट यहाँ पे आप उसको ऊपर वाले पोर्शन पे वो उसके क्या हो जाएगा, you can say चिपक जाएगा। Just click here and click on the end point, तो वहाँ जाके क्या हो गया, वो जुड़ गया उस तरीके से, ठीक है। अब देखो ये जो छोटी सा जो पोर्शन बच रहा है ना, ये जनरली क्या होता है ना, बैलेंस लेंथ में कहीं ना कहीं ये डिस्टर्ब करता है हमको, इसी के लिए हम लोग फिर कनेक्शंस को थोड़ा you can say thicken करते हैं, वाइड करते हैं, ठीक है। या आप क्या करोगे, ये जो ओवरलैपिंग हो रही है ना, ये एग्जैक्टली यहाँ ओवरलैपिंग नहीं हो रही है। अगर आप लोग ड्राइंग में देखोगे तो इट इज गोइंग समवेयर आगे, ये ज्वाइन कहाँ हो रहा है, ये डिस्टेंस यहाँ से हमारी कहाँ आ रही है, यहाँ से आ रही है, तो उसके लिए वो कंपनसेशन चलता है, ठीक है। तो वो आपको एक फाइनाइट थोड़ा सा करना पड़ेगा, इसको आगे ऑफसेट देना पड़ेगा एंड ऑल that. अब उधर का पोर्शन हम कैसे कंप्लीट करें, उसमें कुछ नहीं, इन दोनों मेंबर्स को आप सेलेक्ट करो और जस्ट इस बीच वाली लाइन के अलोंग आप क्या कर दो, उसको मिरर कर दो। तो just go on to edit, replicate, replicate में हमारे पास यहाँ मिरर आता है, मिरर में आपको क्या करना पड़ेगा, इन दो पॉइंट्स का आपको you can say coordinate देने पड़ेंगे, किन पॉइंट्स के अलोंग आप इसको रेप्लिकेट करना चाह रहे हो। तो मैं इस पॉइंट और इस पॉइंट के अलोंग अगर कोई एक लाइन मान के चलूं तो इधर का जो भी आइटम है वो रेप्लिकेट होके इधर आ जाएगा, दैट इज ये पूरा का पूरा रेप्लिकेट होके इधर आ जाएगा। तो इस लाइन के मुझे कोऑर्डिनेट देना पड़ेंगे x comma y and x comma y, ठीक है ना, वो हमको देना पड़ेगा। तो एक्स कोमा वाई क्या क्या होंगे, देखो इस पोर्शन की बात करूं तो 12.5 कोमा 0, क्योंकि वाई में तो कुछ है ही नहीं। और इस पॉइंट की बात करूं, सॉरी, अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं तो वो हो जाएगा 12.5 अगेन सेम, बट वाई इस बार क्या हो जाएगा 10 प्लस 10 दैट इज 20, ठीक है, तो वो आप ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू डाल लेता हूँ 12.5, वाई की वैल्यू 0 है, एक्स टू की वैल्यू अगेन 12.5 और वाई की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, that is 20, and I just hit apply, तो वो देखो उस तरफ बन गया, एंड आई क्लोज ओके, ठीक है। आप अगर हम इनको थोड़ा सा आगे ऑफसेट लेके चलते हैं तो ये एग्जैक्टली क्या हो जाता है, दोनों के दोनों वहां पे जुड़ जाते हैं। या हम किसी एक की लेंथ बढ़ा भी सकते हैं, लाइक 600 है तो थोड़ी सी बढ़ा के चेक कर सकते हैं एक बार के लिए हाल फिलहाल, वैसा भी हम लोग कर सकते हैं। Either way you can try it. Okay, so this is how you can model and you can say a basic tapered structure in ETABS, ठीक है ना। ETABs में अगर बनाना है तो हम लोग कुछ इस तरीके से इसको बना सकते हैं। अब बात यह है कि इसको कंटिन्यूस भी कर सकते हो, वो इसको कॉपी पेस्ट कर दो, ऐसे पूरा का पूरा कवर कर दो, या सिंपली आप प्रॉपर्टीज में जाके सेलेक्ट में जाके सेलेक्ट में जाके प्रॉपर्टीज में जाके फ्रेम सेक्शन, हमारे जो फ्रेम सेक्शन की प्रॉपर्टीज है हम उसको सेलेक्ट कर देते हैं। Let's clear this annotation first, okay. और यहाँ पे जाके हमारे जो मेनली जो मेंबर्स हैं आप उनको भी सेलेक्ट कर सकते हो, जो है सारे के सारे, ठीक है। तो वैसे भी कर सकते हो, नहीं तो you can just go around and control all and you can go on to edit, you can go on to replicate, और आप इसको क्या कर सकते हो, लीनियरली रेप्लिकेट कर सकते हो। वाई डायरेक्शन में 10-10 मीटर पे अपन क्या कर सकते हैं, इसको रेप्लिकेट कर सकते हैं। अप्लाई, और देखो वो इसे रेप्लिकेट हो गया। और एक बार रेप्लिकेट करना है तो एक बार, मतलब एक बार तीन भी कर सकते हो, there is no issue in it. I just go get previous selection and I will provide hit apply, तो कुछ इस तरीके से हमारा क्या हो गया, रेप्लिकेट हो गया, ठीक है। तो बस कुछ इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, Tapered Sections क्या करते हैं, या कोई भी पीईबी स्ट्रक्चर हमको अगर ETABS में बनाना है तो हम लोग उसको जनरली अप्रोच कैसे करते हैं वो मैंने आज आपको समझा दिया, ड्राइंग कैसे करनी है वो मैंने आपको समझा दिया, फिर सपोर्ट्स लगाना, क्लैडिंग लगाना, विंड लोड लगाना, वो सब मैं पहले आपको Etabs के लेक्चर्स में बता चुका हूँ। तो आप लोग उन वीडियोस को देखना, विंड लोड्स कैसे लगाने हैं, लोडिंग क्या क्या लगेगी इसके ऊपर, स्लैब कैसे लगानी है ना, वो सारी की सारी चीजें आप देख सकते हो। तो आई होप आप लोगों को Tapered Sections बनाना आया होगा। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए एक दो बार, आ, होगा दिक्कत आएगी, बट जनरली आप लास्ट में सीख जाओगे। If you have any comment, any query, please do let me know in the comments. Till then, bye bye, thank you, take care.